Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जेपी यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक पार्ट थर्ड सेशन सत्रह बीस का marksheet kab milega, स्नातक पार्ट थर्ड सत अठारह इक्कीस का परीक्षा फॉर्म कब भरा जाएगा, स्नातक पार्ट वन उन्नीस बाईस का रिजल्ट कब आएगा, पार्ट वन परीक्षा बीस तेईस का फॉर्म कब भराएगा, पेंडिंग रिजल्ट कैसे सुधारें, पार्ट वन का नामांकन जो कि इक्कीस चौबीस में हो रहा था क्या अब होगा कि नहीं होगा, ये सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको उपलब्ध कराने वाला हूं। तो फ्रेंड, आप इस वीडियो को पूरी देखें, कहीं भी वीडियो को स्किप नहीं करें। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगी और तुरंत आपको कमेंट करने की ज़रूरत पड़ जाएगी। इसलिए मैं आपको बोलता हूं कि कृपया वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ये नहीं कि मैं अभी फर्स्ट सत्रह बीस का बता दिया तो आगे भी मैं सत्रह बीस के बारे में बात करूंगा। ये नहीं कि एक बार बात कर लिया तो दोबारा बात नहीं करूंगा। इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सही और सटीक जानकारी मिलती रहती है। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली और भी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड, एक बात आपको बता दूं कि JP university Chhapra BA BSc question bank का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप आसानी से इसको खरीद सकते हैं। फ्रेंड, अभी ऑफर चल रहा है, आप मात्र सत्तावन रुपये में आप मात्र सत्तावन रुपये में बीए का क्वेश्चन बैंक खरीद सकते हैं तथा आप पैंसठ रुपये में बीएससी का क्वेश्चन बैंक खरीद सकते हैं। फ्रेंड, अगर आप मार्केट में जाएंगे तो आपको पचानवे रुपये के आसपास एक क्वेश्चन बैंक मिलने वाला है। इसलिए अभी ऑफर चल रहा है। नीचे से आप लोग इसका पीडीएफ में डाउनलोड कर पाएंगे और आप आसानी से इसको खरीद पाएंगे। फ्रेंड, आपको बीए और बीएससी का अवेलेबल है। अगर आप पार्ट वन और पार्ट टू का भी खरीदना चाहते हैं बीए और बीएससी का, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अस्सी आठ सौ बत्तीस अट्ठासी नौ सौ नौ पर मैसेज करें, वहां से मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा, जहां से आप पार्ट वन और पार्ट टू का भी क्वेश्चन बैंक को आसानी से खरीद पाएंगे। फ्रेंड, आप सभी को मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूं कि क्वेश्चन बैंक से क्या फायदा होता है। क्वेश्चन बैंक से ये फायदा होता है कि आप देखते हैं कि क्वेश्चन बहुत सारा ऐसा होता है जो बहुत बार रिपीट कर जाता है, जिससे आपको तैयारी करने में मदद मिलती है। तो फ्रेंड, इसीलिए मैं आप सभी के लिए क्वेश्चन बैंक को तैयार किया हूं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और जैसा कि मैं आप सभी को बताया कि पार्ट वन और पार्ट टू का खरीदना चाहते हैं तो आप हमारे जो व्हाट्सअप नंबर है जो दिया हूँ वहाँ से आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको लिंक दे दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
फ्रेंड, आप यहाँ देख सकते हैं अशोक कुमार का कमेंट है, पार्ट थ्री का रिजल्ट मेरा पेंडिंग दिखा रहा है, क्या करना पड़ेगा सर जी। फ्रेंड, जैसा कि मैं आप सभी को बता दिया था पहले ही कि क्या कुछ करना है। अगर आप वीडियो को नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगा, जिसमें आपको बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है कि किस तरह से आपको क्या करना है। लेकिन एक और बात है, जो डेट थी वो 16 दिसंबर तक ही डेट थी, जिसमें आपको ईमेल करना था, यानी कि मेल करना था यूनिवर्सिटी के पास अपने प्रिंसिपल से अटेस्टेड करा करके, लेकिन वो अपडेट खत्म हो चुकी है। तो आप अपने कॉलेज में जाएं और अपने प्रिंसिपल से कांटेक्ट करें ताकि आपको मालूम चल जाए कि अब कुछ क्या करना है। फ्रेंड, आप सभी को मालूम है कि अभी क्रिसमस को लेकर कॉलेज बंद है। आपका जो कॉलेज है तीन जनवरी को खुलने वाला है, यानी कि तीन जनवरी 2022 को आपका कॉलेज खुलेगा। तो इस तरह से आप लोग अपने कॉलेज में जाएं और अपने प्रिंसिपल से मालूम कर लें कि अब आपको क्या करना होगा। यहाँ आप देख सकते हैं मोनिका राज का कमेंट है, बीए अठारह का एग्जाम फॉर्म कब भराएगा, प्लीज रिप्लाई सर। देखिए, आपका जो एग्जाम फॉर्म है, हो सकता है कि फरवरी 2022 तक आपका जो फॉर्म है वो भर लिया जाए और आपका मार्च में एग्जाम होने का चांस है। तो कृपया आप लोग अभी से ही अपने तैयारी में लग जाएं, क्योंकि कब एग्जाम डेट आ जाएगा, कब एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा, कोई चांस नहीं रहता है। ये जेपी यूनिवर्सिटी है, इसलिए अभी से आप लोग तैयारी में लग जाइए। अगला कमेंट है शैलेश कुमार का। एक कमेंट किए हैं, सर अठारह इक्कीस पार्ट थ्री में एडमिशन कब से होगा कमला राय कॉलेज में। देखिए फ्रेंड, ये बताना संभव नहीं है कि किस कॉलेज में कब एडमिशन होगा, क्योंकि अगर जेपीयू डेट तय करता है तो ये लिमिट रहता है कि हर, हर कॉलेज में एक ही बार एडमिशन होगा, लेकिन ये सभी कॉलेज अपने आप से तय कर रहा है, तो हर एक कॉलेज का बताना संभव नहीं है। जो मुझे मालूम चलता है उसको मैं बता देता हूं, आप लोग भी अपने कॉलेज में जाकर मालूम करते रहें कि आपका एडमिशन कब होगा। अभी इसके बारे में मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आप लोग अपने कॉलेज में जाकर इसको मालूम कर लें। अगला है फोर्थ मेरिट लिस्ट नहीं आया क्या ग्रेजुएशन का। देखिए, ये सभी मेरिट लिस्ट आ चुका है, एडमिशन हो चुका है। मुझे नहीं उम्मीद है कि अब कोई एडमिशन होने वाला है, क्योंकि जो भी कुछ है वो प्रोसेस पूरा हो चुका है। अगर इसके बारे में कोई फिर इंफॉर्मेशन आती है तो मैं आप सभी को बताने की जरूर कोशिश करूंगा। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अगला कमेंट है रमेश कुमार का। इनका कमेंट है, सर मेरा सत्रह बीस के पार्ट टू में केमिस्ट्री में प्रमोटेड हो गया था और पार्ट थ्री का रिजल्ट पेंडिंग शो कर रहा है, मुझे अब क्या करना होगा प्लीज बताइए। देखिए, अगर आपका पार्ट टू में प्रमोटेड है तो पहले पार्ट टू को क्लियर कीजिए, उसके बाद अपने आप आपका पार्ट थ्री का रिजल्ट शो करेगा। शो क्या करेगा, आपके डायरेक्ट आपके कॉलेज में आपका जो मार्कशीट है वो मिल जाएगा। चलिए इस बात को आप समझ चुके होंगे। फिर आप यहाँ देख सकते हैं अगला कमेंट है निक्की कुमारी का। इनका कमेंट है, आप लोग झूठ ही बोलते हैं, कॉलेज में पूछने पर वो बताते हैं कि नहीं आया है, बोलते हैं कि नहीं आया है, कितने तारीख को आएगा सर प्लीज बताइए।
देखिए, मैं आपको बता दूं, मैं आप सभी को ये नहीं बताया था, मैं आप सभी को ये बताया था कि आपका जो रिजल्ट है उसको जारी कर दिया गया है। ये मैं नहीं बताया था कि आपका जो मार्कशीट है आपके कॉलेज में आ गया है। रिजल्ट आना और मार्कशीट में दोनों में अंतर होता है। शायद आपको यही समझ में नहीं आता है, इसलिए आपको ऐसा कमेंट करने की जरूरत पड़ गई। कृपया आपको वीडियो को समझने की जरूरत है, वीडियो को अच्छी तरह से समझकर ही आप लोग कमेंट करें तो बेहतर होगा। आप लोग वीडियो को देखते नहीं हैं, थोड़ा बहुत देख करके वीडियो को स्किप कर देते हैं, तो कृपया वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके। अगला कमेंट है नौसाद आलम का। इनका कमेंट है, सर सत्रह बीस सेशन का पार्ट थ्री का मार्कशीट कॉलेज में कब मिलेगा? देखिए फ्रेंड, अभी इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, लेकिन उम्मीद है आपका जो कॉलेज है तीन जनवरी को खुल रहा है, तो उसके बाद ही आपका जो मार्कशीट है उसको जारी किया जाएगा, यानी कि आपके कॉलेज में मार्कशीट आएगा। तो अभी आपको वेट करना होगा। मुझे जितना लग रहा है कि आपका जो मार्कशीट है वो दस जनवरी के आसपास ही मिलेगा, इधर मिलने का कोई चांस नहीं लग रहा है, इसलिए आप लोग वेट करें अभी। अगला कमेंट है नीपू कुमारी का, सर एमए में एडमिशन के लिए फॉर्म कब से अप्लाई होगा, एमए प्रोसेस पर वीडियो बनाइए। देखिए, अभी इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन अभी नहीं आई है। अभी आपका जो पार्ट थर्ड का रिजल्ट जारी हुआ है सत्रह बीस का, उसका मार्कशीट मिलेगा, उसके बारे में एडमिशन के लिए, उसके बाद ही उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन आएगा एडमिशन के लिए, तो अभी आपको वेट करना होगा। फ्रेंड, इस तरह से मैं आपको ये भी बता चुका कि सत्रह बीस का मार्कशीट कब मिलेगा, अठारह इक्कीस का परीक्षा फॉर्म कब भरा जाएगा, पार्ट वन का रिजल्ट कब आएगा। बात ये रहा तो पार्ट वन का रिजल्ट आपका फरवरी में आ सकता है, पंद्रह फरवरी के पहले आपका रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि जेपी यूनिवर्सिटी से सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार ये बातें बताई गई है। उसके बाद ये रहा पार्ट वन का परीक्षा फॉर्म कब भरा जाएगा, बीस तेईस का। तो फ्रेंड, अभी आपको वेट करना होगा, क्योंकि जब तक उन्नीस बाईस का रिजल्ट आता नहीं है तब तक आपका परीक्षा फॉर्म नहीं भरा जाएगा। तो अभी आपको वेट करना होगा। आपका एग्जाम हो सकता है मार्च या अप्रैल में ही होने का चांस है, तो अभी आपको वेट करना होगा। फ्रेंड, आप सभी को मैं बता दिया हूं कि पेंडिंग रिजल्ट को कैसे सुधारेंगे और पार्ट वन के नामांकन के भी बारे में मैं बता दिया हूं। तो फ्रेंड, इस तरह से मैं सारी जानकारी आपको उपलब्ध करा दिया हूं। मुझे नहीं लगता है कि अब आपको कोई कमेंट करने की जरूरत पड़ेगी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाता है, कोई सवाल रह जाता है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगले कमेंट बॉक्स का जो बयालीसवां नंबर कमेंट सेक्शन होगा उसमें आपके कमेंट का जवाब देने की मैं जो जरूर कोशिश करूंगा, तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली और भी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।